पैंक्रियाटाइटिस एक बीमारी है जिसमें पैंक्रियाज में सूजन आ जाती है। पैंक्रियाटाइटिस दो प्रकार के होते हैं, क्रोनिक और एक्यूट। ये दोनों ही महत्वपूर्ण बेचैनी पैदा कर सकती है। अगर इसका इलाज नहीं कराया गया तो गंभीर कॉम्प्लिकेशन हो सकती है। एक्यूट पैंक्रियाटाइटिस उस स्थिति को कहते हैं जब पैंक्रियाज में अचानक सूजन आ जाती है और जो आमतौर पर उचित उपचार के साथ कुछ दिनों के अंदर ठीक हो जाती है। वहीं क्रोनिक पैंक्रियाटाइटिस उस स्थिति को कहते हैं जब पैंक्रियाज में सूजन लंबे समय तक रहती है, जिसके परिणाम स्वरूप समय के साथ अंग को नुकसान होता है। बार बार एक्यूट पैंक्रियाटाइटिस होने से क्रोनिक पैंक्रियाटाइटिस का खतरा बढ़ जाता है। एक्यूट पैंक्रियाटाइटिस के संकेत: पेट के ऊपरी हिस्से में दर्द, पेट से लेकर पीठ तक में दर्द, पेट को छूकर कोमल महसूस होना, उल्टी, बुखार, मतली, तेज हार्ट बीट और धीमी सांस लेना। क्रोनिक पैंक्रियाटाइटिस के संकेत: पेट के ऊपरी हिस्से में दर्द, खाने के बाद अपच और दर्द, लो ब्लड प्रेशर, वजन कम होना, ऑयली और बदबूदार मल और डायबिटीज होना। क्या एहतियात बरतें? आपके पैंक्रियाज की रक्षा करने और पैंक्रियाटाइटिस जैसी गंभीर स्वास्थ्य समस्याओं के खतरे को कम करने के तरीके हैं। पैंक्रियाज वाले मरीजों को शराब से दूर रहना चाहिए। कम फैट वाला और हाई फाइबर वाली डाइट पैंक्रियाज पर तनाव को कम करने और पैंक्रियाटाइटिस के विकास के खतरे को कम करने में मदद कर सकता है। सख्ती से धूम्रपान से परहेज करें। Fatty Liver और Fasting Lipid Levels वाले लोगों को अपनी Lifestyle के प्रति सचेत रहना चाहिए। ऐसे ही खबरों के लिए देखते रहिए Medical Mike. साथ ही हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना न भूलें।